हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel the English diary पर और मैं हूं आपका दोस्त विजय। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mahasweta_Devi जी के एक वर्क के बारे में जिसका नाम है मदर 1084, Hazar_Chaurasir_maa। बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है और साथ ही साथ एल टी यूनिट 7 में जो है आपने एक चीज़ नोटिस की होगी डियर एस्पिरेंट्स कि वहाँ पे राइटर्स दिए हुए हैं और उनका वर्क दिया हुआ है। तो कन्फ्यूज़न ये है कि क्या केवल वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि आपका जो एलटी का सिलेबस है काफ़ी वास्ट है, लेकिन हो सकता है कि वो वहाँ पर राइटर से उठा दे तो बाद में आप चैलेंज नहीं कर पाओगे कि आपने राइटर से क्यों दे दिया, क्योंकि राइटर का नाम भी वहाँ पर मेंशन है। तो इसलिए हमारी कोशिश है कि राइटर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी आपको दें और साथ ही साथ वर्क से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी आपको दी जाए। तो हो सकता है आपके लिए वीडियोस यूजफुल हो रही होंगी और बिल्कुल हो भी रही होंगी। काफ़ी आपके रिस्पॉन्स आते हैं पॉजिटिव, काफ़ी अच्छा लगता है हमें भी। और साथ ही साथ एक चीज़ ज़रूर मैं थोड़ा सा आपका समय लेते हुए कह-, कहना चाहूँगा कि आपकी जो एलटी की डेट है, एग्ज़ाम डेट, वो आगे बढ़ चुकी है, पोस्टपोन हो चुकी है। लेकिन आप अपने माइंडसेट को पोस्टपोन मत कीजिएगा। आप ये मत सोचिएगा कि एग्ज़ाम तो अब बाद में है, थोड़ा ढीले पड़ जाते हैं, थोड़ा रिलैक्स मूड में आ जाते हैं। रिलैक्स मूड में आपको तब तक नहीं आना जब तक कि आपको आपकी मंजिल ना मिल जाए। याद रखिएगा, जिस दिन आपका एग्ज़ाम हो जाएगा उसके बाद भले ही आप चैन की सांस ले लें, लेकिन उससे पहले आपको हर दिन ये सोचना है कि नेक्स्ट डे आपका एग्ज़ाम है। क्योंकि जो एस्पिरेंट्स यहाँ पर थोड़ी सी लेथार्जनेस दिखाएगा, थोड़ा लेजीनेस दिखाएगा, आगे जाके उसका रिजल्ट वहाँ पर इफेक्ट होगा और याद रखिएगा। और मैंने आपको इससे पहले जब वीडियो बनाई थी, जिस दिन आपका नोटिफिकेशन आया था, मैंने आपको बोला था कि ये जो टाइम पीरियड है ये टर्निंग पॉइंट बनेगा काफ़ी लोगों की लाइफ में। कुछ एस्पिरेंट्स जो पहले से प्रिपरेशन कर रहे थे उनको कॉन्फिडेंस आ रहा होगा कि अब एग्ज़ाम नियरली है और मैंने अच्छी प्रिपरेशन कर ली है, लेकिन जैसे ही, अ, डेट एक्सटेंड हुई तो आप लोगों को लग रहा होगा ओ my God, अब तो बड़ी गड़बड़ हो गई, अब तो सब खराब हो गया। लेकिन मैं उन लोगों को भी कहना चाहूँगा कि अभी आपको लगातार कंसिस्टेंसी से अपनी पढ़ाई को बनाते रहना है। अगर आप यहाँ पर इसे ब्रेक करेंगे या थोड़ी भी, अ, ढीलपन देंगे तो आपका रिजल्ट इससे अफेक्ट होगा और ये चांस बार-बार नहीं मिलेगा, आप सभी जानते हैं। लेवल 7 की जॉब है तो पूरी तरह से आपको तैयार रहना पड़ेगा, प्रिपेयर रहना पड़ेगा। जो भी सोर्सेज आपको मिल रहे हैं, जहां से आप पढ़ सकते हैं आप पढ़िए, आपकी इच्छा है। लेकिन मैं इतना ही कहूँगा कंसिस्टेंसी बनाएं। और उत्तराखंड में वैसे ही आपको पता है कि टीचिंग जॉब से रिलेटेड जो जॉब है वो गेट करना बहुत ही मुश्किल होता है, बहुत डिफिकल्ट होता है, बहुत चैलेंजिंग होता है। तो चलते हैं आज की इस वीडियो की तरफ। उम्मीद है कि आप सभी मेरी बात को जो है ध्यान से सुन रहे होंगे और आगे जाके आप इसे जो है अमल में लाएंगे। तो आज जो हम स्टोरी पढ़ने वाले हैं सबसे पहले उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। तो देखिए, ये है हमारा टाइटल मदर ऑफ 1084 और इस ये जो पब्लिश हुआ था इसकी पब्लिशिंग डेट है 1974। Hazar_Chaurasir_maa इसका बंगाली वर्जन है, बाद में इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया गया। और यहाँ पर सबसे पहले किसी टॉपिक को समझना बहुत ज़रूरी है कि ये क्या है। मदर तो आप सभी को पता है, मॉम होती है, मम्मी होती है, माँ होती है, लेकिन 1084 ऑफ यानी 1084 की माँ, इस तरह से इसका टाइटल है। तो ये 1084 है क्या? ये 1084 इस पूरे टाइटल का इंपॉर्टेंट वो बन जाता है। तो देखिए यहाँ पर जो 1084 है ये एक लाश की संख्या है, ठीक है, यानी ये नंबर है एक लाश की, कॉप्स की, ठीक है। ये लाश किसकी होती है? ये इस मदर के इस बच्चे की होती है और एक बच्चे की मदर की लाश का नंबर है, ठीक है। जो मौ मॉग आपने सुना होगा, ठीक है, मॉग में यानी जो लाश खाना होता है वहाँ पे जो लोगों की डेथ हो जाती है या किसी का इनकाउंटर हो जाता है, उसको जब वहाँ पे रखा जाता है तो उन लाशों की संख्या बनाई जाती है। तो उस संख्या में जो इस बच्चे की संख्या थी लाश की वो थी 1084 और इसी से रिलेटेड जो है ये टाइटल दे दिया गया है मदर ऑफ 1084। पब्लिश हुआ था 1974 में और बंगाली वर्जन है Hazar_Chaurasir_maa। अब चलते हैं स्टोरी की तरफ। तो यहाँ पर जो मेन कैरेक्टर है इस स्टोरी में मदर जो है, यहाँ पर मदर 1084 है, तो जो मदर है उनका नाम है सुजाता। तो पहले मैं कैरेक्टर्स बता रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कैरेक्टर से बनते हैं। सुजाता जो है, सुजाता के बारे में ये अगर कहा जाए तो इस स्टोरी की प्रोटागोनिस्ट है और एक मॉडर्न स्ट्रॉन्ग जो है मदर हैं और ये बिलोंग करती हैं भद्रलोक से, ठीक है, अपर मिडिल क्लास फैमिली से है और साथ ही साथ इन्होंने जो है बीए की डिग्री भी ली हुई थी, ठीक है। बीए डिग्री इसलिए की थी कि ताकि एक अच्छा रिश्ता इन्हें मिल जाए, ऐसा स्टोरी में बताया हुआ है। तो आपको ये भी याद रखना है कि इन्होंने बीए किया था, ठीक है। तो ये खास बात होगी, मेन प्रोटागोनिस्ट हैं और मॉडर्न स्ट्रॉन्ग मदर हैं, ठीक है। मॉडर्न स्ट्रॉन्ग मदर कैसे हैं ये आपको पूरी स्टोरी को जानने के बाद पता चलेगा। नेक्स्ट जो हमारे यहाँ पर कैरेक्टर हैं वो है इनके हस्बैंड दिव्यनाथ। दिव्यनाथ चटर्जी इनका पूरा जो है नाम है। यहाँ पर मैंने चटर्जी नहीं लिखा, आप चाहें तो लिख लीजिएगा। दिव्यनाथ चटर्जी जो है इनके हस्बैंड हैं सुजाता के। Seen as the same type of people again whom Barati fought. और अक्सर क्या है इनका अपने बेटे से काफ़ी ज़्यादा ये इरिटेट रहते हैं बराती से, ठीक है, जो इनका सन था। क्यों था? क्योंकि वो जो है ममाज सन था, काफ़ी ज़्यादा अपनी मम्मी से प्रेम करता था और उसकी मम्मी के साथ उसकी बहुत अच्छी कोऑर्डिनेशन थी और उसकी मम्मी उसकी बहुत सारी गलतियां जो हैं छुपाती है बचपन में। तो इस वजह से जो है दिव्यनाथ जो है अपने बेटे से अक्सर लड़ाई झगड़ा करते हैं, इरिटेट रहते हैं। आगे इनके बारे में डिटेल बताता हूँ, फिलहाल पहले आपका इंट्रोडक्शन करा देता हूँ सभी से। बाराती जो है ये वाले बाराती नहीं है जो आजकल आपको बारातों में दिखते हैं, ये बाराती एक कैरेक्टर है, ये वो सन है जिसकी डेथ इस स्टोरी में हो जाती है और वही होता है वन ज़ीरो एट फोर, ठीक है। इसकी डेथ बॉडी का ही नंबर होता है वन ज़ीरो एट फोर बाराती का, ठीक है। इसको रेबल भी कहा गया है and son of Sujata. Rebel इसलिए कहा गया है क्योंकि कहीं ना कहीं क्रांतिकारी था ये, ठीक है, विरोधी था, तो इस वजह से इसको रेबल यहाँ पर कहा गया। और सन ऑफ सुजाता एंड यहाँ पर जो इनके फादर हैं दिव्यनाथ इनके हैं, ठीक है। और इन यहाँ पर एक और कैरेक्टर आ जाती है नंदिनी। नंदिनी जो है वो गर्लफ्रेंड है बराती की, गर्लफ्रेंड या फिर कहें कि इनकी एक कंपेनियन है, जो कि आगे मैं बताऊंगा एक मोमेंट में साथ में इन दोनों ने कोलैबोरेशन किया था, तो वहाँ पे जो है इनकी दोस्ती होती है और वहीं पे जो है इनकी बिलवेड भी होती है। तो याद रखिएगा नंदिनी नाम को, ठीक है। ओरिजिनली टाइटल मैंने आपको बजा दिया, बता दिया, Hazar_Chaurasir_maa 1974 में पब्लिश हुआ था। और ख़ास बात इसमें एक इंपॉर्टेंट बनती है कि गोविंद निहालनी ने इस पर रिलेटेड, इस नोवेल पर रिलेटेड जो है क्या किया, एक फिल्म बनाई है जिसका नाम था Hazar_Chaurasir_maa 1998 में। 1998 में जो है इस पर एक फिल्म भी बनी हुई है और मैं आपको उस फिल्म का चित्र भी दिखा देता हूँ। ये देखिए उस फिल्म का चित्र Hazar_Chaurasir_maa, इसमें आप जया बच्चन जी को देख रहे होंगे, अनुपम खेर को देख रहे होंगे, ठीक है। ये जो है ये ख़ास फिल्म है और इसको अवार्ड भी मिला था नेशनल फिल्म फेस्टिवल में। तो ये जो है इसका आप देख सकते हैं। और अगर आप चाहें, आपके पास समय हो तो कभी डबल स्पीड में जो है आप इस फिल्म को देख लोगे तो आपकी पूरी स्टोरी भी क्लियर हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर जो सुजाता है उनके बच्चों की पूरी डिटेल मैंने आपको बताई है। दो इनके लड़के हैं, एक का नाम ज्योति, एक का नाम बराती। ज्योति से ये मत समझिएगा कि लड़की है, ठीक है, ज्योति ही इनके लड़के का नाम है और एक का नाम बराती है, ठीक है। और उसके बाद इनकी टू डॉटर्स हैं, एक का नाम तुली है और एक का नाम नीपा है। एक का नाम तुली, एक का नाम नीपा। और यहाँ पर दो लोगों की शादी का भी जिक्र किया गया है। देखिए जो ज्योति है, ज्योति की शादी जिस व्यक्ति के साथ होती है उसका नाम बीना होता है, सॉरी जिस लड़की के साथ, ठीक है, बीना के साथ। ज्योति की शादी किससे होती है? बीना। मैंने लिखना भूल गया इसलिए यहाँ पे बता रहा हूँ, तो आप लोग इसको लिख लीजिएगा। ज्योति की जो, जो ज्योति है उसकी जो वाइफ होती है वो बीना होती है, यानी बीना के साथ उसकी शादी होती है। और जो नीपा है, नीपा की शादी होती है अमृत से, याद रखिएगा अमृत, अमृत से, अमृत से इसकी शादी है। दो लोगों की शादी का जिक्र इसमें किया गया है जिनकी शादी ऑलरेडी हो गई थी। मैं फिर से बता दूं, ज्योति की शादी बीना से और नीपा की शादी अमृत से, ठीक है। और इसमें एक और कैरेक्टर आता है जो मैं यहाँ लिखना भूल गया, तो उसका नाम है Somu, S O M U, Somu. तो आप सारे कैरेक्टर लिख देना। ये सोमू भी कंपेनियन है उस आ, क्रांतिकारी फाइट में जिसमें कि जो है बराती और नालिनी शामिल थे एक ग्रुप में, ठीक है। वो क्या था वो मैं ऊपर आपको अभी जिक्र करूंगा, लेकिन फिलहाल आप सारे कैरेक्टर्स को समझ गए होंगे। तो देखिए दिव्यनाथ चटर्जी जी के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये हस्बैंड है सुजाता के, और मैंने आपको बोला कि ये काफ़ी ज़्यादा इरिटेट रहते हैं। और अगर आप आ, पूरा नोवेल पढ़ेंगे इनका तो उसमें आपको ये पता चलेगा कि ये अक्सर जो है अपनी वाइफ से कुछ खास लविंग हस्बैंड नहीं है, बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग इनकी नहीं है। समाज में भले ही आ, ऐसा लगता है कि एक हंसी खुशी से चलने वाला रिश्ता इनका, बट ऐसा एक्चुअल में होता नहीं है। ये अपनी वाइफ की किसी भी बात को सुनते नहीं है, ऐसा इस पूरी नोवेल में बताया हुआ है। और एक ख़ास बात यह है कि ये एक अकाउंटेंट होते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। चार्टर्ड अकाउंटेंट ये होते हैं, तो आप इसको कहीं लिख लीजिएगा, चार्टर्ड अकाउंटेंट ये होते हैं, ठीक है। और एक बार जो है इनकी कुछ फाइनेंशियल कंडीशंस ख़राब होती है, जब लगभग जो बाराती है वो तीन साल का होता है, तो उस ड्यूरेशन में कुछ फाइनेंशियल क्राइसिस इनकी लाइफ में आ जाते हैं। और मैंने आपको बताया कि जो मदर है सुजाता, वो पढ़ी लिखी थी, तो इस वजह से जो है ये आ, कुछ एडजस्ट करके इसको जो है जॉब पे लगा देते हैं, सुजाता को अकाउंटेंसी के जॉब पे लगा देते हैं, तो वो वर्क करने लग जाती है, यानी वर्किंग लेडी होती है, ठीक है, सुजाता। तो इसीलिए इनको मॉडर्न स्ट्रांग मदर भी कहा गया है। लेकिन बाद में जो है दिव्यनाथ चाहते हैं कि वो जॉब छोड़ दे, लेकिन सुजाता जो है स्ट्रांगली ये कहती है कि वो जॉब नहीं छोड़ेगी, वो जॉब करेगी। तो काफ़ी ज़्यादा जो सुजाता और बराती के बीच का रिलेशन था, यानी मदर और सन के बीच काफ़ी लविंग था, और काफ़ी ज़्यादा इनके फादर को लगता था कि ये इतना प्रेम जो है इस बच्चे को बिगाड़ देगा, और इसी वजह से वो अपनी वाइफ से भी काफ़ी खपा रहते थे। लेकिन पूरे नोवेल को पढ़ने पे ये भी पता चलता है कि जो दिव्यनाथ चटर्जी हैं, इनके बाहर औरतों से भी संबंध है, और ज़्यादातर ये प्यार और वो जब भी अफेक्शन दिखाते हैं सुजाता से, तो उसका एक ही रीज़न होता है कि ये जो है एक और बच्चा चाहते हैं, इस वजह से। तो अक्सर सुजाता इनसे बचने की कोशिश करती है, लेकिन फिर भी इस पूरे वाक्य में आप देख रहे हैं कि तीन चार बच्चे इनके हो गए हैं। और एक ख़ास इसमें कैरेक्टर है दिव्यनाथ की जो मदर होती है, वो काफ़ी ज़्यादा जलती है सुजाता से, क्योंकि सुजाता के जो है चार बच्चे हो गए हैं वन बाय वन, ठीक है, होते रहते हैं। और अक्सर क्या करती है वो इनकी डिलीवरी के टाइम भाग जाती है, कहीं चली जाती है कुछ रीज़न से, कुछ कारण बना के, कुछ बहाने बना के वहाँ से गायब हो जाती है जैसे सुजाता की डिलीवरी का टाइम आता है, ठीक है। और क्यों ऐसा है? क्योंकि जो दिव्यनाथ की मदर है उनका इकलौता बेटा था दिव्यनाथ, उसके बाद उनके बच्चे नहीं हुए, तो उनको लगता है कि मेरा तो एक ही है लेकिन इसके इतने सारे क्यों हो रहे हैं। तो ये जो भी है, मतलब ये छोटा सा एक इंसिडेंट है इसमें जो मैंने आपको बता दें, क्योंकि स्टोरी में कुछ भी ना छूटे मेरी कोशिश ये है, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा लेंथी होती है नॉवेल्स में, बट ये यहाँ पर कॉन्सेप्ट है, ठीक है, ये आप समझिएगा। तो इस स्टोरी में होता क्या है कि जो मेन हमारा इसमें कैरेक्टर दूसरे नंबर पर आता है बराती। बराती जो है एक ख़ास नक्सलाइट मूवमेंट से जुड़ जाता है। तो नक्सलाइट मूवमेंट जो है 1967 में स्टार्ट हुआ था। हालांकि कई जगह इस नोवेल में मैंने देखा कि कई जगह लिखा हुआ है कि 1960 से 19 जो है 70 के जस्ट अर्लियर ये जो है ये शुरू हुआ था, लेकिन यहाँ पर जो एग्जैक्टली डेट इसके 1967 है। और अगर आपके ऑप्शन में इस तरह से आ जाएं ये डेट्स मिला के, तो आप 1960 टू 1970 पे जो है डैश कर सकते हैं या राइट आंसर बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पीपल्स लिबरेशन गुरिल्ला आर्मी भी इसको कहा गया है। किसको कहा गया है ये याद रखिएगा, नक्सलाइट मूवमेंट को पीपल लिबरेशन गुरिल्ला आर्मी यानी PLGA। अगर आपके कभी ऑप्शन में आ सकता है ये, तो आप इसको याद रखिएगा, नक्सलवाद जिसको हम कहते हैं। The name Naxalite is derived from the town of Naxalbari. Naxalbari जो है नक्शा नक्सलबरी जो है ये एक जगह का नाम है, वहीं से नाम लिया गया है in far northern West Bengal state in north northern India. तो वेस्ट बंगाल के नॉर्थन इंडिया साइड पे एक इलाका है, ठीक है, नक्सलबरी, उसी एरिया के नाम पे जो है नक्सलाइट मूवमेंट चलाया गया था। और इसका ख़ास रीज़न था which was the centre of a tribal peasant, जो ट्राइबल जो आदिवासी किसान थे, अपराइजिंग अगेंस्ट लोकल लैंडलॉर्ड, और ये जो है लोकल लैंडलॉर्ड के खिलाफ जो अपनी आवाज़ उठा रहे थे 1967 में। तो ज़मीनों को छीनने का और गरीबों में बांटने का इसमें एक सीन होता है, जिसकी वजह से इस पूरे मूवमेंट में जो हमारा बराती है वो इंटर पास होने के बाद जो है इत्तेफाक से इस इस पूरी लिबरेशन गुरिल्ला आर्मी से जुड़ जाता है और इनके साथ काम करने लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक मैंने आपको बताया कि नक्सलाइट मूवमेंट के साथ जो है बाराती जुड़ जाता है और बाराती के साथ उसमें जो है नंदिनी भी होती है और इसका एक फ्रेंड जो है सोमू भी होता है, ठीक है, सोमू। तो ये तीन चार मतलब टोटल ये छः सात लोग होते हैं जिनका ग्रुप जो है जुड़ जाता है इस नक्सलाइट मूवमेंट से और ये लोग जो है उस क्रांतिकारी काम में लग जाते हैं। लेकिन होता ये है कि ये लोग पुलिस के द्वारा पकड़े जाते हैं और पुलिस जब इनको पकड़ती है तो उस पुलिस की पकड़म पकड़ाई में जो बराती है वो एनकाउंटर में मारा जाता है, उसकी मृत्यु हो जाती है। तो इसकी मदर जो है सोई होती है तो फ़ोन की रिंग बजती है और सडनली वो कॉल जब रिसीव करती है इस नोवेल के स्टार्ट होने में तो उनको खबर ये आती है कि जो बराती है उसकी डेथ हो गई है और वो जो है लाश घर में आके एक बार उस बच्चे को देख लें और और साथ ही साथ उसकी पहचान कर लें, ठीक है। और ये जो दिन था इसमें ख़ास डेट आपको याद रखनी है सत्रह जनवरी। यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, कुछ चीज़ें छूट गई हैं सत्रह जनवरी, क्योंकि मैं एक ट्रेनिंग में गया था एक्चुअली, तो टाइम की थोड़ी कमी रही, तो मैंने थोड़ा जल्दी में ये सारी चीज़ें करी हैं, तो आप इसको याद रखिएगा। Seventeenth of Jan, seventeenth of January जो है बर्थ डेट भी था। बर्थ डेट जो है वो बाराती इसी बर्थ डेट पे जो है, मतलब इस डेट पे पैदा हुआ था और सेम उसी डेट पे जो है पुलिस का कॉल आता है कि इस इस नाम का जो व्यक्ति है, क्या ये आपसे संबंधित है, आपका बेटा है। तो जो है सुजाता के तो हाथ पांव फूल जाते हैं और उससे फ़ोन नीचे गिर जाता है, क्योंकि आज ही उसका जन्म जन्मदिन था, लेकिन आज के दिन ही ऐसी खबर आई। तो वो जाती है और अपने जो है हस्बैंड को इसके बारे में बताने की कोशिश करती है, लेकिन वो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं होता। और जब वो अपनी बेटियों के पास जाती है, जो उनकी नीचे हमने बताया ज्योति, तुली, नीपा, इन सब के पास, बेटे बेटी के पास, लेकिन कोई भी परिवार का सदस्य इस चीज़ के लिए इंटरेस्टेड नहीं होता। जैसे ही उन्हें पता चलता है कि ये इस प्रकार के नक्सलवाद वाले मूवमेंट से जुड़ा है और वहाँ ये इस तरह की क्रांतिकारी कामों को करने में लगा है। तो ये लोग चाहते हैं कि ये उससे किसी भी प्रकार का संबंध ना रखें। और एक मदर को ये देख के बड़ा ही शौक वो फील कर रही थी सुलाता, सॉरी सुजाता कि आ, क्यों उसके फादर जो हैं फील नहीं कर पा रहे हैं कि उनके बेटे की मौत हो चुकी है और उसकी पहचान करने के लिए जाना है। ये एक अजीब सा मोमेंट है कि बेटे की मृत्यु हो गई, इसकी खबर परिवार में आई, लेकिन परिवार के किसी भी सदस्य को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है और सभी लोग जो है बहाने बनाते हैं। और जब ये एक एक के कमरे में जाती हैं तो उसको बताने की कोशिश करते हैं, लेकिन हर कोई जो है इनकी बात सुनना नहीं चाहता। और मैं आपको पूरी तरह से बता रहा हूँ, पूरी स्टोरी में ऐसा दिखाया हुआ कि जो सुजाता है ये नेग्लेक्टेड वुमेन है, ये नेग्लेक्टेड मदर है, नेग्लेक्टेड वाइफ है। तो जो भी आप इनको कहें, मतलब पूरी तरह से परिवार में इनका कोई मान नहीं है, कोई इनको प्यार नहीं करता है और कोई इनकी बात सुनने को तैयार नहीं होता है। और इस स्टोरी में यही दिखाया हुआ है कि किस तरह से सुजाता जो है अपने बेटे से प्यार करती थी और जब वो वहाँ जाती है उसकी पहचान करती है फाइनली, तो उसको पता चलता है कि उसका बेटा मर गया। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन ये होता है कि ऐसा कैसे हुआ कि एक मासूम सा बच्चा जो अभी ख़ास उम्र का भी नहीं था वो इस प्रकार के मूवमेंट से जुड़ गया। उसकी क्या मानसिकता रही होगी और किसने उसे भड़काया होगा या क्या ऐसी आइडियोलॉजी उसकी रही होगी कि वो ऐसे मूवमेंट से जुड़ा और उसने इतना ख़तरनाक काम करने की कोशिश की। भले ही काम अच्छा था बुरा था वो अलग चीज़ है, लेकिन क्यों उसने ऐसा किया, कुछ सवाल जो है वो छोड़ के चला गया था। और ख़ास बात सत्रह जनवरी की थी कि अपने जन्म की तिथि पर उसकी मृत्यु का कॉल आया था, तो एक बहुत ही भयानक चीज़ थी। तो होता यह है कि स्टोरी में जो आ, यहाँ पर हस्बैंड वाइफ का रिलेशन तो ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि ख़राब था और ऊपर से फैमिली बिल्कुल भी रिश्ता नहीं रखना चाहती थी। जो इनके फादर हैं, बाराती के जो फादर हैं दिव्यनाथ, दिव्यनाथ बिल्कुल नहीं चाहते कि अब उस बेटे से वो संबंध रखें, क्योंकि यहाँ पर दिव्यनाथ ये सोचता है कि अगर वो मॉग में जाएगा अपने बेटे की पहचान करने के लिए, यानी उस लाश घर में जाएगा अपने बेटे की पहचान करने के लिए और सोसाइटी को ये पता चलेगा तो कहीं ना कहीं उनके कुल की, उनके परिवार की बदनामी होगी, बेइज्जती होगी। तो इस वजह से वो चाहता है कि आज से वो अपने उस बेटे से जो इस प्रकार की मूवमेंट में ज्वाइन किया और उसको कुछ लेना देना नहीं कि उसने क्या किया क्या नहीं किया, लेकिन अगर उसकी डेथ हो गई है, क्योंकि वो पहले से ही उससे थोड़ा जेलसी करते थे या उससे चिढ़ते थे, इरिटेट रहते थे कि जो है माँ का लाडला है, बिगड़ा बिगड़ जाएगा वगैरह वगैरह, तो फाइनली होता भी ऐसा ही कुछ है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर वो चाहता है कि उससे वो पूरे संबंध अपने तोड़ दे, तो इस वजह से वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देता। और सुजाता अपनी अन्य बेटियों के पास भी जब ये खबर लेके जाती है, बताने की कोशिश करती है, तो कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेता। और ये देख के सुजाता को काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग लगता है कि एक फैमिली में कोई भी उसकी बात सुनने को तैयार नहीं है और एक मदर होने के नाते, एक वाइफ होने के नाते जो है वहाँ पर उसका क्या ही अपने फैमिली में जो है रोल है। तो मेल डोमिनेटिंग फैमिली उनकी मेनली बताई गई है। तो वो अपनी ग्रीफ में होती है कि उसके बेटे की आज सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी में, ये डेट आपको याद रखनी है जैन में, उसकी डेथ की खबर आई हुई है। तो होता है इसके बाद वो पहचान करने के लिए उस मॉर्ग में जाती है और पहचान करती है कि 1084 जो है उसके बेटे की ही लाश है। ये देख के उसको बहुत ही अफसोस, बहुत ही दुख, काफ़ी ग्रीफ होता है और वो सोचती है कि ऐसी क्या मानसिकता रही होगी, कैसे ये मानसिकता डेवलप हुई होगी। और उसको याद आता है कि क्यों उसका बेटा जो है मिडिल क्लास जो फैमिली सर्वाइवल है उससे चिढ़ता था। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें उसको समझ में आती है, लेकिन फिर भी वो जानना चाहती है कि ऐसी कौन सी चीज़ थी जिसकी वजह से उसका बेटा इस मोमेंट को ज्वाइन किया। तो इस मोमेंट में एक और जो है कैरेक्टर है जिसके बारे में मैंने अभी आपको शायद बताया है, सोमू, जो बराती है उसके साथ साथ सोमू की भी जो है इस शूट आउट में डेथ होती है। तो जो सुजाता है वो विज़िट करती है सोमू के घर में और उसकी मदर के साथ दोनों की बातचीत इसमें बताई हुई है। दोनों एक दूसरे से अपना दुख व्यक्त करते हैं क्योंकि उसके खुद के फैमिली में सुजाता की कोई उसकी सुनने वाला है नहीं, और जहाँ तक पिता जो है वो तो अपना रिश्ता ख़त्म कर चुके हैं उस बच्चे से जिसकी डेथ अब हो चुकी है। तो यहाँ पर वो दोनों अपना अपना दुख जो एक दूसरे से जाहिर करते हैं। और इसके बाद जो है सुजाता जाती है नंदिनी के पास। नंदिनी जो कि हमने आपको बताया है कि बिलवेड होती है बाराती की, जो कि उस मोमेंट का हिस्सा होती है, और इन दोनों के बीच में वहाँ पर जो है प्रेम जो है डेवलप हो जाता है। तो सुजाता जानना चाहती है नंदिनी से कि कैसे वो उस मोमेंट को ज्वाइन किया, तो वो नंदिनी उनको पूरा पूरी जो स्टोरी है वो बताती है कि किस प्रकार से ये लोग जो हैं उस मोमेंट से जुड़े और क्या सोच से जुड़े, और साथ ही साथ क्या हुआ कि इनके ग्रुप मेंबर में ही किसी एक पर्सन, एक दो पर्सन जो हैं वो धोखा दे देते हैं ग्रुप को, पुलिस को इन्फॉर्म कर देते हैं। इस वजह से जो है ये इनकाउंटर सूट शूट आउट होता है और फाइनली इन दोनों की डेथ हो जाती है और किसी भी प्रकार से ये लोग वहाँ से बच निकलते हैं। ठीक है, तो ये जानने के बाद काफ़ी ज़्यादा दुख सुजाता को होता है कि काश उसको अपने बेटे की इस जो एक्टिविटी है इसके बारे में पहले जानकारी मिलती तो शायद आज ऐसा दिन नहीं आता। उसके बाद जो है उसकी मदर अपने घर की तरफ जाती है, यानी सुजाता अपने घर की तरफ जा रही होती है, मन में यही सोचती है कि अब वो उस घर में नहीं रहेगी। उस घर में वो इसलिए नहीं रहेगी क्योंकि उस घर में उसकी कोई सुनने वाला नहीं है, उसका पति जो है उसकी बात को नहीं सुनता, उससे प्यार नहीं करता, और साथ ही साथ अपने बेटे की मृत्यु पर जिस व्यक्ति में सिंपैथी ना हो ऐसे इंसान के साथ रह के क्या फ़ायदा है। उस फैमिली में जहां उसके बच्चे अपनी मदर की बात सुनने को तैयार नहीं, ऐसी फैमिली में रह के क्या फ़ायदा। तो ये सोचते हुए वो फाइनली अपने घर में पहुंचती है, लेकिन घर में ठीक उसी दिन जो है एक ओकेज़न जो है होता है, एक फंक्शन होता है, तुली की एंगेजमेंट होती है। वो नहीं चाहती थी कि इस डेट पे जो है ऐसा कुछ प्रोग्राम हो, बट उसके चाहने और ना चाहने से फ़ायदा भी क्या था, क्योंकि इस पूरी स्टोरी में मेल डोमिनेटिंग जो है फैमिलीज़ के बारे में बताया हुआ है। पितृसत्तात्मक जो सोच होती है कि पुरुष ही हर जो है डिसीजन लेगा, वही जो है तय करेगा कि परिवार में कब क्या चीज़ कैसे होगी, कब होगी, और महिलाओं को उसमें किसी भी प्रकार का जो है पार्टिसिपेशन नहीं दिया जाता। तो यहाँ पर जब वो घर में जाती है तो तुली की एंगेजमेंट होती है तो उसको कहीं ना कहीं इसमें पार्टिसिपेशन करना पड़ता है, लेकिन उसका चेहरा देख के सभी लोग दुखी हो जाते हैं। मतलब इनको अच्छा नहीं लगता कि वो इस तरह का चेहरा बना रही है, उनको बड़ा बुरा लगता है कि यहाँ इतना अच्छा फंक्शन है, ये सारे लोग इंजॉय कर रहे होते हैं, इनके अपने जो है उस बच्चे की डेथ का कोई भी अफसोस या कोई भी सिंपैथी, कोई भी विलाप, दुख नहीं होता है। और आ, उसके बाद एंगेजमेंट पूरी होने के बाद जो सुजाता है वो वहाँ खड़ी होती है और फाइनली कोलैप्स हो जाती है, मर जाती है, कोलैप्स हो जाती है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये कहानी एंड जो है हो गई है। तो इस कहानी में मेनली आपको क्या याद रखना है, आपको याद रखना है सुजाता के बारे में, उसके कैरेक्टर के बारे में, और वो किसके फैमिली से मिलने गई। सोमू की फैमिली को आपको याद रखना है, उनकी मदर से मिलने गई अपना दुख बांटने के लिए, नंदिनी से मिलने गई। और दिव्यनाथ चटर्जी के बारे में आपको याद रखना है, बड़ा अजीब सा ये इंसान था और बिल्कुल भी अपनी पत्नी की बात नहीं सुनता था, बाहर भी इसके अफेयर्स वगैरह के बारे में बताया हुआ है। पत्नी से तभी प्रेम चाहता था जब इस सेक्सुअल डिज़ायर्स के लिए उसे चाहता था। और जो बाराती है वो कहीं ना कहीं अपने अर्ली एज में एक अफेक्शन में आ जाता है और उस मोमेंट को जो है ज्वाइन कर लेता है। और ख़ास तौर पर इस मोमेंट का नाम आप ज़रूर याद रखना, ठीक है, नक्सलाइट मूवमेंट 1967। और अगर ये वाला नाम जो people people's liberation guerrillas army यानी PLGA भी आपको याद रखना है, ठीक है। वेस्ट बंगाल में ये शुरू हुआ था, ये भी मैंने आपको बताया था, ये डिटेल आपको याद रखनी है। प्रोटागोनिस्ट इसमें सुजाता है, मदर है, ठीक है। इनके फैमिली स्टेटस को बताया हुआ है कि फैमिली में इनकी क्या भूमिका है या फैमिली में इनको क्या माना जाता है, क्या इनका स्टेटस है फैमिली में। दिव्यानाथ के बारे में मैंने बता दिया, बाराती के बारे में। नंदिनी जो है कहीं ना कहीं आ, उस मोमेंट से ये भी अफेक्शन में आके जुड़ गई होती है, ठीक है, इन्फ्लुएंस हो जाती है और उससे जुड़ जाती है, हालांकि ये बच जाती है और इस स्टोरी को बताती है उसकी मदर को, ठीक है, बाराती के, उसकी गर्लफ्रेंड भी इसको बताया गया है इसमें। ओरिजिनल टाइटल इसका याद रखिएगा, डेट याद रखिएगा, ठीक है। और ख़ासतौर पे इस पर बनी ये फिल्म जो है इसके बारे में भी याद रखिएगा, चौरासी हज़ार चौरासी की मान 1998 में। इनके सारी डॉटर्स और जो इनके सन्स हैं इनके नेम आपको याद रखने हैं, ठीक है। इनके हस्बैंड के नेम भी आप याद रख लीजिएगा। बाकी स्टोरी में इतना ही ख़ास है, मैंने कोशिश की है कि जितना भी मुझे ये स्टोरी समझ आए मैंने आपको समझाया। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करने में कंजूसी ना करें।